श्रोताओं, मेरा डॉक्टर अशोक कुमार नागर का आपको सादर प्रणाम। Kathasaritsagara भारत की प्राचीनतम कहानी संग्रहों में से एक है। Kathasaritsagara की रचना ग्यारहवीं शताब्दी में कश्मीर के एक बहुत बड़े विद्वान हुए हैं Somdeva Bhatta ने की। Somdeva Bhatta Kathasaritsagara के मूल लेखक नहीं थे। Kathasaritsagara की जो मूल पुस्तक है उसका नाम है व्रत कथा, और व्रत कथा की रचना ईसा से पहली या दूसरी शताब्दी पूर्व में एक बहुत बड़े विद्वान हुए हैं Guṇāḍhya, उन्होंने पैशाचिक भाषा में इसकी रचना की। Guṇāḍhya जो थे पूर्व जन्म में भगवान शिव के एक गण थे और जिनका नाम Malyavan था। तो इन्हीं Malyavan की कथा आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, जिन्होंने Guṇāḍhya के रूप में जन्म लेकर व्रत कथा की रचना की। ऐसा कहा जाता है कि व्रत कथा की, या हम कहें Kathasaritsagara की जो मूल कहानियां हैं, वो स्वयं भगवान शिव ने पार्वती जी को एकांत में सुनाई थी। कैलाश पर्वत पर एक बार जब भगवान शिव बहुत आनंद मुद्रा में Devi Parvati के साथ गुफा में विराजमान थे, तो Devi Parvati ने कहा कि प्रभु, मुझे आज आप ऐसी कहानी सुनाइए जो बहुत सुंदर रोचक हों और आज से पहले आपने किसी को न सुनाई हो। भगवान शिव ने अपने जो द्वारपाल थे नंदी, उनको आदेश दिया कि जब तक मैं Devi Parvati को ये कथाएं सुनाता हूँ तब तक गुफा में कोई प्रवेश न करे। नंदी ने कहा, ऐसा ही होगा प्रभु। भगवान शिव पार्वती जी को ये कथा सुनाने लगे। इसी बीच में भगवान शिव का एक मुंह लगा जो गण था, जिसका नाम Pushpadanta था, वो आया और अंदर जाने के लिए उसने नंदी से आग्रह किया। नंदी ने कहा कि भगवान का आदेश है कि जब तक Devi Parvati के साथ वो इस गुफा में है, कोई भी अंदर नहीं जा सकता। Pushpadanta वहाँ से तो चला गया, लेकिन इसके पास देवी या शक्ति थी, देवी शक्तियाँ थी जो भगवान शिव ने स्वयं इसको दी थी। इसने तुरंत एक भौरे का रूप बनाया और ये गुफा में प्रवेश कर गया और भौरे के रूप में इसने ये कथाएँ जो थी, सारी कथाएँ जो थी, भगवान शिव के मुखारविंद से सुन ली। उसके बाद जाके ये कथाएँ इसने अपनी पत्नी जया को सुनाई और ये जो जया थी ये माता पार्वती की सेविका थी, सहचारिका थी। और एक दिन जब पार्वती जी ये कथाएँ इसको सुनाने लगी तो ये आगे आगे बोलने लगी, तो पार्वती जी को ये शक हुआ कि ये तो पहले से ही जया ने ये कहानियाँ सुन रखी हैं। वो दौड़ी दौड़ी क्रोध में भगवान शिव के पास गई और कहा, प्रभु, मैंने आपसे कहा था कि आप मुझे वो कहानी सुनाइएगा जो आज तक आपने किसी को न सुनाई हो, लेकिन ये कहानियाँ जो आपने मुझे सुनाई हैं ये तो मेरी सेविका जया जानती है। भगवान शिव ने योग मुद्रा में बैठकर पता लगाया कि हो न हो ये काम उनके एक गण Pushpadanta का ही है। Pushpadanta को बुलाया गया, उसने अपना अपराध स्वीकार कर लिया। इसी बीच एक और भगवान शिव का गण था माल्यवान, वो भी आ गया और Devi Parvati ने और भगवान शिव और Devi Parvati से ये आग्रह करने लगा कि Pushpadanta को क्षमा कर दिया जाए। Devi Parvati बहुत क्रोधित हो गई। उन्होंने भगवान शिव से कहा कि अब इन दोनों को आप सजा दीजिए, अब ये शिवलोक में रहने के अधिकारी नहीं हैं। भगवान ने कहा ऐसा ही होगा, और दोनों अपने गणों को उन्होंने श्राप दे दिया कि जाइए आप मृत्युलोक में जाके रहिए, मृत्युलोक में जाके जन्म लीजिए, अब शिवलोक में आपका कोई स्थान नहीं है। ये जो दोनों गण थे Pushpadanta और माल्यवान, भगवान शिव और पार्वती के पैरों में गिरकर गिड़गिड़ाने लगे और पूछा कि प्रभु हमें ये बताइए कि हमारा ये श्राप कब समाप्त होगा।
भगवान शिव ने कहा Pushpadanta से कि आप विंध्याचल के पर्वतों में आपको एक पिशाच मिलेगा जिसका नाम है काणभूति, और जो पूर्व जन्म का एक यक्ष है जिसको कुबेर ने श्राप दिया हुआ है, आप ये कथाएँ उसको सुनाएँगे तो आपको इस श्राप से मुक्ति मिल जाएगी और आप पुनः शिवलोक में आके अपना पूर्व स्थान ग्रहण करेंगे। माल्यवान को कहा कि आप ये कथाएँ काणभूति से सुनेंगे और उसके बाद इनको लिखेंगे और प्रचार करेंगे, तब आपको अपने इस श्राप से मुक्ति मिलेगी। ऐसा ही हुआ और अपने पिछले अंक में मैंने आपको Pushpadanta की बहुत सुंदर और रोचक कथा विस्तार से सुनाई थी। आज मैं आपको माल्यवान की कथा सुनाने जा रहा हूँ। माल्यवान ने भी भगवान शिव और पार्वती के श्राप के वशीभूत मृत्युलोक में जन्म लिया और प्रतिष्ठान नाम की एक नगरी थी। वहाँ पर एक ब्राह्मण स्त्री जिसका नाम श्रुतार्था था और उसके पति का नाम था कीर्तिसेन, जिन दोनों ने गंधर्व विवाह किया था, इन दोनों के यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ और उसका नाम रखा गया Guṇāḍhya. तो माल्यवान ने Guṇāḍhya के रूप में एक ब्राह्मण परिवार में जन्म लिया। दक्षिण में जाके इन्होंने संस्कृत, पाली, बहुत सारी भाषाओं की और सारे ग्रंथों का अध्ययन किया, बहुत विद्वान बन गए। और जब ये लौट के आए तो ये सातवाहन राजाओं के मंत्री बन गए। मंत्री बनने के बाद एक बार का जिक्र है कि राजा जो है अपनी पत्नी के साथ सरोवर में स्नान कर रहे थे। राजा रानी के ऊपर पानी के छींटे फेंक रहे थे। रानी जो थी संस्कृत की बहुत बड़ी विद्वान थी, उसने संस्कृत में कहा कि आप ये पानी मत फेंकिए, लेकिन राजा उसको समझ नहीं पाए कि क्योंकि राजा संस्कृत के बहुत जा, अच्छे जानकार नहीं थे। राजा का उपहास हुआ। राजा ने महल में जाके ये निश्चय किया कि वो संस्कृत सीखेंगे। उन्होंने अपने मंत्री Guṇāḍhya को बुलाया, जो संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान थे, कि मुझे संस्कृत सीखने में कितना समय लगेगा। तो Guṇāḍhya ने कहा कम से कम बारह वर्ष का समय संस्कृत सीखने में लगता है, लेकिन कम से कम छः साल तो लग ही जाएँगे। इसी बीच एक और ब्राह्मण वहाँ पर आया, संस्कृत का विद्वान।
सरवर्मन जिसका नाम था, उसने ये राजा को ये विश्वास दिलाया कि वो छः महीने में ही संस्कृत राजा को सिखा सकता है। Guṇāḍhya में और सरवर्मन में शर्त लग गई और Guṇāḍhya ने कहा, यदि आप राजा को छः महीने में संस्कृत सिखा देंगे तो मैं जो है संस्कृत और पाली और जो प्राकृत भाषाएँ हैं उनका बिल्कुल लिखना और पढ़ना बंद कर दूंगा। उस ब्राह्मण ने छः महीने में संस्कृत राजा सातवाहन राजा को संस्कृत सिखा दी। नतीजा ये हुआ कि Guṇāḍhya ने संस्कृत, पाली और प्राकृत भाषाओं का जो है बहिष्कार कर दिया और विरक्ति होने के बाद ये विंध्याचल के वनों में निकल गए। विंध्यावासिनी के दर्शन करने के बाद इनकी भेंट काणभूति नाम के राक्षस से हुई और राक्षस ने इनको विस्तार पूर्वक वो कथा जो Varruchi नाम के एक व्यक्ति ने, जो भगवान शिव का गण था पूर्व जन्म में Pushpadanta नाम का, सुनाई थी, वो सारी कहानी विस्तार से Guṇāḍhya को सुनाई। कहते हैं कहानी को सुनाने में ही सात साल लगे थे, इतनी लंबी कहानी थी। Guṇāḍhya ने पैशाचिक भाषा का अध्ययन किया, क्योंकि संस्कृत, प्राकृत और पा-, पाली भाषाओं को तो उन्होंने छोड़ दिया था। और सात lakh श्लोक जो हैं इन कहानियों के लिखे, और उन दिनों रोशनाई तो नहीं होती थी, तो अपने रक्त से उन्होंने पत्तों के ऊपर सात lakh श्लोक लिखे। व्रत कथा पूरी होने के बाद उन्होंने अपने दो शिष्यों को बुलाया, जिनका नाम गुणदेव और नंददेव था, और दोनों से कहा कि आप ये पुस्तक ले जाइए और राजा सातवाहन को जाकर दिखाइए और उनसे कहिए कि वो इस पुस्तक का आगे प्रचार प्रसार करें। ये जो दोनों शिष्य थे ये वहाँ राजा की राजधानी में गए और राजा को ये पुस्तक दिखाई जो पैशाचिक भाषा में थी और जिसमें सात lakh श्लोक थे और जिसको Guṇāḍhya ने अपने रक्त से लिखा था। राजा ने कहा कि आप ये जो पुस्तक लाए हैं ये तो पैशाचिक भाषा में लिखी गई है और यहाँ पर तो इसके जानने वाले इस भाषा के बहुत कम लोग हैं तो इसका प्रचार कैसे संभव है? कहने का तात्पर्य है कि राजा ने वो पुस्तक लौटा दी। ये जो दोनों शिष्य थे, इस पुस्तक को लेके Guṇāḍhya के पास आ गए और Guṇāḍhya को बड़ा दुख हुआ। वो एक पहाड़ की चोटी के ऊपर गए, वहाँ पर उन्होंने एक यज्ञशाला बनाई और वो एक एक श्लोक को खड़े होकर पढ़ते जाते थे और आंसुओं के साथ उसको अग्नि में स्वाहा करते जाते थे। जब वो ये श्लोक पढ़ रहे थे और अग्नि में स्वाहा कर रहे थे तो बहुत सारे जो जंगल के आसपास के जानवर थे वो भी आकर आसपास के जो ट्राइब्स के आदिवासी लोग थे वो भी आसपास बैठ जाते थे और ये सारी कहानियाँ सुना करते थे। इसी तरह करते करते छः लाख जो श्लोक थे सात लाख में से वो Guṇāḍhya ने पढ़ पढ़ कर अग्नि में समर्पित कर दिए। इसी बीच राजा सातवाहन जो था वो बीमार पड़ गया। वैद्य लोग बुलाए गए, राजा की परीक्षा हुई। राजा को बताया गया कि ये जो आप मांस का सेवन कर रहे हैं ये बिल्कुल सूखा है और इसमें किसी भी प्रकार के पोषक तत्व का अभाव है, इसीलिए आप बीमार पड़ गए हैं। रसोइये को बुलाया गया कि आप किस प्रकार का मांसाहारी भोजन बना रहे हैं। रसोइये ने कहा कि साहब, हमारे बनाने में कोई कमी नहीं है, शिकारी लोग जैसा मांस ला के हमको देते हैं वैसा ही हम पका देते हैं। राजा ने शिकारियों को बुलाया कि आप सूखा मांस कहाँ से ला रहे हैं। शिकारियों ने बताया कि बात सही है, एक जंगल में जो एक पर्वत है वहाँ पर एक ब्राह्मण है जो कुछ पुस्तकें जला रहा है कहानियों की, और वो ये कहानियाँ जो है वहाँ के जो पशु पक्षी हैं उनको भी सुना रहा है। तो पशु पक्षी दिन रात इस कहानी को सुनते रहते हैं, उनकी आँखों से आँसू टपकते रहते हैं, उन्होंने खाना पीना भी छोड़ दिया है। और हम उन्हीं पशु पक्षियों को मारकर जब यहाँ लाते हैं तो उनका मांस जो है बिल्कुल रूखा सूखा होता है। राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। सातवाहन राजा अपने दल बल के साथ वहाँ गया और अपने मंत्री को पहचान गया और देखा तो वो जो है, जो पुस्तक उसने लिखी थी व्रत कथा, उसके श्लोक जो है एक एक करके पढ़ने के बाद वो अग्नि में स्वाहा कर रहा था। राजा ने उसको रुकवाया। वहाँ पर राजा को पता चला कि ये जो Guṇāḍhya है, ये पूर्व जन्म में भगवान शिव का एक गण था और जिसका नाम माल्यवान था। और भगवान शिव और पार्वती के श्राप के वशीभूत ही इसने यहाँ पर मृत्युलोक में जन्म लिया, इसका नाम Guṇāḍhya हुआ। और फिर इसने ये Kanbhuti नाम के एक राक्षस से ये कहानियाँ सुनकर भगवान शिव द्वारा सुनाई गई, इनको लिपिबद्ध किया और सात lakh श्लोक जो है उसने पत्तों के ऊपर अपने रक्त से लिखे। राजा ने उसको रुकवाया। केवल एक lakh श्लोक ही बचे, जिनका राजा ने जो इनके शिष्य थे, दो शिष्य थे, उनकी सहायता से फिर संस्कृत में अनुवाद कराया। और इस तरह ये कहानियाँ जो हैं संसार में प्रसिद्ध हुई। सबसे पहले कश्मीर में एक विद्वान हुए हैं ग्यारहवीं शताब्दी में ही, क्षेमेंद्र। उन्होंने व्रत कथा मंजरी के नाम से इसका अनुवाद किया। उसके बाद Somdeva Bhatta ने, जो राजा कश्मीर के राजा थे अनंत, उनकी जो रानी थी उसके मनोरंजन के लिए Kathasaritsagara की रचना की। और एक नेपाली विद्वान थे, बौद्ध विद्वान थे बुद्ध स्वामी, उन्होंने भी व्रत कथा श्लोक के नाम से व्रत कथा का अनुवाद किया नेपाली भाषा में। जो व्रत कथा की मूल पांडुलिपि है वो उपलब्ध नहीं है, हजारों साल पहले वो लुप्त हो गई। श्रोताओं, Kathasaritsagara जिसकी मूल पुस्तक व्रत कथा थी, इतनी लोकप्रिय है कि संसार की अनेक भाषाओं में इसका अनुवाद हुआ है। और बहुत सारी जो प्राचीन कथाएं हैं, पंचतंत्र की कहानियां हैं, बैताल पच्चीसी है, हितोपदेश है, वो सारी कहानियां जो हैं Kathasaritsagara से या व्रत कथा से ली गई हैं। लगभग दो हज़ार वर्ष पूर्व जो संस्कृत के बड़े-बड़े लेखक हुए हैं, जैसे बाण भट्ट की जो कादम्बरी है, उस कहानी का भी मूल स्रोत जो है वो व्रत कथा है। भास ने स्वप्न वासव दत्ता नाम से एक बहुत सुंदर पुस्तक लिखी है और स्वप्न वासव दत्ता का जो कथानक है वो भी व्रत कथा से लिया गया है।
श्रोताओं, मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आएगी और अब मैं इस कहानी को यहीं विश्राम देता हूँ। यदि आपको मेरी कहानी पसंद आए तो आप कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।